हेलो शूटर मेरा नाम रमेश काध्यान है और मैं एक इंटरनेशनल शूटर हूँ और काध्यान शूटिंग स्पोर्ट्स अकेडमी का कोच हूँ शूटर आज हम बात करेंगे कि अच्छी शूटिंग चलते चलते अचानक से बैड शूट का लगना क्यूं होता है अचानक से बैड शूट क्यूं जाते हैं तो जब कोई शूटर लगातार टैन या फिर नाइन में हिट करता रहता है और फिर अचानक से एट या सेवन लग जाता है जो कि आपके मसल के जटके के कारण होता है आपका मसल आप राइफल सूटर है तो ज़्यादा तर आपका कंदे से जटका आता है या ट्रीगर का जटका लगता है जो पिस्टल सूटर है उनकी कलाई के जटके के कारण या ट्रीगर के जटके के कारण उनका सोट एट या सेवन में लग जाता है तो ऐसा होता क्यूं है बैड सोट ज्यादातर उन सूटर के जाते हैं जो हंटिंग शूटिंग करते हैं एक बार फिर शे इसके ध्यान से सुनिए जो सूटर हंटिंग करते हैं यानि कि जैसे सिकार में किया जाता है कि सिकार आपके सामने आएगा और आप अचानक से ट्रिगर दबाएंगे और उसको गोली हिट हो जाएगी इस तरह की शूटिंग करने वाले सूटर के ज़्यादातर बैड शोट जाते हैं वो लगातार अच्छी शूटिंग करते रहेंगे और फिर बीच में अचानक से ऐसा सोट आएगा जिसके उपर उसको भरोसा ही नहीं होगा यह सोट आया कैसे तो यह हंटिंग शूटिंग होती क्या है जो शूटर अपने पॉइंट ओफ एरिये पे जबरदस्ती अपने साइट को मिलाके और ट्रीगर को अचानक से प्रैस करते हैं उसको हंटिंग शूटिंग कहते हैं और इससे बचने का तरीका क्या है आपको अपने ड्राइ प्रैक्टिस के अंदर स्मूद ट्रिगर प्रैस करने की एक्सरसाइज ज्यादा से ज्यादा करनी चाहिए जिसके कारण आप हंटिंग शूटिंग से बच सकते हैं दूसरा कारण होता है साररिक और मानसिक दबावाना बहुत से सूटर अच्छे शूटिंग करते रहते हैं और जब अच्छी शूटिंग लगातार चल रही है आपने आठ, नो, टैन लगातार मार दिये हैं और फिर अचानक से 8 आज़ाता है तो इसका कारण होता है कि उस जिससे कि आप अपने मानशिक स्तीति को और सरीर को रिलेक्स रख सकें आप जितना रिलेक्स होके अपनी प्रैक्टिस करेंगे आपकी श्यूटिंग उतनी अच्छी चलेगी यदि इससे संबंदित आपका कोई सवाल होता है या आप हमारी मदद चाहते हैं तो दो अंतर के अनुशार जवाब देंगे धन्यवाद